congress को जो वोट मिले उन्हें देख के नहीं दिए। नाचे कूदे बांद्रा और खीर खाए। बीडी शर्मा जी अगर हारे तो केवल चंबल gwalior में ही सात सीट अपन को मिली थी, बाकी तो निकाल ले गए थे। ऐसे हमारे लोकप्रिय नेता जिन्होंने प्रदेश के विकास की खातिर सत्ता के स्वर्ण सिंहासन को ठोकर मार दी और भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। एक बार तालियां बजा के जोरदार स्वागत कीजिए सिंधिया जी का, अभिनंदन कीजिए। सम्मानीय महाराज सिंधिया जी, हमारे मार्गदर्शक और वरिष्ठ नेता आदरणीय श्रीमान मोघे जी, भाई तुलसी सिलावट जी छोड़ के आए थे, गोविंद भाई, हरदीप डंग, ये सब वो है जिन्होंने पद की परवाह नहीं की, सिद्धांतों की खातिर, जनता की खातिर पद को ठोकर मार के चले आए। जोर से एक बार इनके लिए भी ताली बजाएं। भाई लोकेंद्र जी, और किसका नाम लूं किसका ना लूं, इतने वरिष्ठ नेता बैठे हैं, कई तो मुझसे ही बहुत वरिष्ठ हैं। आज भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता स्वीकार करने आए। मेरे प्रिय बहनों, भाइयों, भांजे भांजियों, दोनों हाथ जोड़ के आप सबको प्रणाम करता हूं। भारतीय जनता पार्टी के इस परिवार में आपका हृदय से स्वागत करता हूं, दिल से अभिनंदन करता हूं। ये भारतीय जनता पार्टी का परिवार है, congress की तरह नहीं है। वहां तो ठिकाना ही नहीं है कौन किधर है। महाराज इतने दिन कैसे रह लिए, बड़ी देर भई नंदलाला। ये भारतीय जनता पार्टी का परिवार है जो दिल से अपनाता है, दिल से स्वीकार करता है। मेरे मित्रों, आपका स्वागत है। और वैसे भी मैं तो कहता हूं, हम हैं राही प्यार के, हमसे कुछ ना बोलिए, जो भी प्यार से मिला हम उसी के। अब हम एक दूसरे के हो गए। जैसे दूध में शक्कर मिलके एक मेक हो जाती है, वैसे ही भाजपा के परिवार में एक मेक हो गए हम सब। और मेरे अध्यक्ष जी ने कहा है, वीडी शर्मा जी ने, मैं भी आपको वचन देता हूं, भारतीय जनता पार्टी आपको सम्मान भी देगी और आपको दिल में स्थान भी देगी।
मिलके साथ चलेंगे अपने देश के लिए, अपने समाज के लिए। हमारे नेता हैं नरेंद्र मोदी जी, वैश्विक नेता हैं। आज आपने देखा चीन ने आंखें दिखाई तो अपने सैनिकों ने उनके सैनिकों की गर्दन तोड़ के गिराई। मोदी जी का कुशल नेतृत्व, एक वैभवशाली भारत, एक गौरवशाली भारत, एक संपन्न भारत, एक समृद्ध भारत, एक शक्तिशाली भारत के निर्माण के लिए हम उसी राह के राही हैं। लेकिन madhya pradesh में बीच में congress की सरकार बनी, बनना था किसी को मुख्यमंत्री, बन और कोई गया, नकली चेहरा सामने आए, असली पीछे ही, और वो भी ऐसे दंभ और अहंकार में चूर हो गए। और एक नहीं दो दो थे, और दो ही गजब के। अरे बड़े मियां तो बड़े मियां, छोटे मियां सुभान अल्लाह, आते ही लूटने के खेल में लग गए। तू रेत ले ले, तू शराब ले ले, तू पानी में से पैसा निकाल ला। madhya pradesh की जनता से लेना देना नहीं था। ये बैठे हैं मेरे नेता तीन यहां, गोविंद सिंह राजपूत, तुलसी सिलावट और हरदीप डंग। kamal nath को टाइम था मंत्रियों के लिए, विधायकों के लिए। मैं तो हैरत में रह गया जब इमरती देवी जी बाकी लोग मिलने आए तो मैंने बिठाया, बात की, बड़ी देर तक सुनी। कहने लगे पहली बार इतनी देर चैम्बर में बैठे भैया, नहीं तो हम मंत्री थे, हमें को पूछ रहे थे। हमने कहा जब बे थे तब क्या होता था? कहना चलो चलो चलो, चौबीस घंटे छब्बीस नहीं है, जा बता बता, चलो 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 चलो। बोले एक दिन हम आए, दो बैठे थे बाहर। हमने पूछी भैया तुमको पद पे हो? तो दूसरे ने कहा ये कोई पद पे नहीं है, सवेरे से बैठते हैं शाम तक, बोले नोट बोरियों में भरते हैं और सीखे। प्राइवेट आदमी बैठ गए। अरे ज्योतिरादित्य जी की तरफ उंगली उठाने वालों, तुमने प्रदेश को लूट लिया, चारागाह बना दिया, प्रदेश का सत्यानाश और कबाड़ा कर दिया, भ्रष्टाचार के नित नए रिकॉर्ड बनाए। kamal nath बताएं दो सौ इक्यासी करोड़ रुपया इनकम टैक्स की रेट में से कहां से आए?
बताना चाहिए कि नहीं बताना चाहिए? अरे जोर से बोलो, बताना चाहिए कि नहीं? जनता का पैसा जेब में, इनकम टैक्स की रेट पड़ी वो दो, मैं नाम नहीं लूंगा, नहीं कौन नहाए बाद में, करोड़ों रुपया निकल रहे हैं। तुम त्याग तपस्या के धनी हो गए, वल्लभ भवन को दलालों का अड्डा तुमने बनाया। विधायक, जनता, सांसद, मंत्री के लिए टाइम नहीं, नहीं ये टाइम नहीं, ठेकेदार आजा, आप बैठते हैं रात को 9 बजे तक बैठते, ले आओ। लूट लिया पूरे madhya pradesh को। पहली बार madhya pradesh के इतिहास में वल्लभ भवन दलालों का अड्डा बना दिया। kamal nath तुमने पाप किया है, पाप, बच नहीं सकते इस पाप से। और पीछे दिग्गी मिस्टर बंटा ढार, आज आप तो अकेले में बैठ के kamal nath रोते हैं। बोले कह रहा था चिंता मत करो, मैं तो हूं, इतने विधायक सेठ है। कब पांव के नीचे से जमीन खिसक गई पता ही नहीं चला। चढ़ा दिया कि चिंता मत करो kamal nath, ज्योतिरादित्य जी क्या कर लेंगे, डट जाओ मैदान में। तो kamal nath बोल पड़े कि महाराज ने कहा कि भाई गरीबों की तरफ ध्यान दो, वादे पूरे करो, वचन निभाओ, और नहीं तो वचन निभाने हमको जनता की बात कहने सड़क पे आना पड़ेगा। तो उतर जाओ सड़क पे। महाराज सड़क पे ला दिया यार, परमानेंट ही सड़क पे आ गए। अब रो रहे हैं कहने लगे ये तो कह रहा था इतने विधायक है मेरे पास। मैंने कहा राजा ने किसी को नहीं छोड़ा रे kamal nath, तू किस खेत की मूली है। कई को पहले ही निपटा चुके हैं, जिसके कंधे पे हाथ धर दिया वो गया काम से, आज तक पता ही नहीं चला। kamal nath यार तुम कैसे नेता हो, दिग्गी को पहचान ही नहीं पाए, और अब दोष दे रहे चले गए चले गए। नहीं चले जाते तो क्या करते तुम्हारे यहां। इनने धोखा दिया जनता को। मैं देख रहा था कर्ज माफी की फाइलें, बजट में कहीं का इंतजाम ही नहीं किया, कागज के टुकड़े बांट दिए। जब मैं बजट की मीटिंग कर रहा था तो बोले इतने पैसे देना, मैंने कहा काहे के? बोले वो कर्जा माफी के कागज बटे हैं, पैसा तो दिया ही नहीं, तो बैंक वाले मांग रहे हैं, किसान डिफॉल्टर हो रहे हैं। 420 की kamal nath आपने 420 की कितने वादे किए थे, कितने वचन दिए थे? बेरोजगारी भत्ता, रोजगार देंगे, रोजगार। बच्चों ने मांगा रोजगार दो, तो कहने लगे ढोल चराओ, ढोल बजाओ, सांप पकड़ लाओ, ये रोजगार ढूंढ रहे थे। क्या इसके लिए महाराज ने साथ दिया था तुम्हें?
अगर सुनाऊंगा तो आधी रात हो जाएगी, बाद में सुनाएंगे जब निकलेंगे दोनों। कोरोना नहीं होता तो अब तक तो धुआंधार मचा देते यार, यहां से लेके मुरैना तक। काय का kamal nath और काय के दिग्विजय सिंह, ये झूठे मुकाबला करेंगे हमारे। और आपने सही कहा, एक और एक दो नहीं होंगे, एक पे ग्यारह होके दिखाएंगे प्रदेश के विकास के लिए। लूट लिया पूरे प्रदेश को, हमारी सब योजना बंद कर दी, संबल योजना बंद। क्या बिगाड़ा था गरीबों ने? अब संबल गाता नहीं हूं मैं कि कितनी देर लगेगी, लेकिन गरीबों के कफन के पांच हजार तक खा गए kamal nath तुम, जो पांच हजार रुपए मरने पे देते थे हम। बेटियों को धोखा दिया, बोले मामा देता सत्ताईस हजार, हम इक्यावन हजार देंगे। कन्यादान योजना, शादियां हो गई, फेरे पड़ गए, कई मेरे पास बाद में आए, मैंने कहा क्यों? बोले कन्यादान में शादी हुई थी, पैसा बोले नहीं मिला। शादी के बाद नया मेहमान भी घर में आ गया, kamal nath के इक्यावन हजार आज तक नहीं आए। बेटियों को धोखा दिया तुमने, गरीबों को, बेटियों को, किसानों को, नौजवानों को, माताओं बहनों को। अखबार वालों को धेला नहीं दिया, सबके बंद कर दिए विज्ञापन। छोटे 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 बेचारे विज्ञापन पे चलते थे, गर्दन पकड़ के मरोड़ दी। और अखबार वालों तुम भी नहीं पहचान पाए रे क्या है kamal nath और दिग्गी राजा। <laughs> पूरे प्रदेश में बुरी हालत कर दी। और उसी का परिणाम था कि आदरणीय महाराज ज्योतिरादित्य जी ने फैसला किया, हमारे विधायक साथियों ने फैसला किया, कैरियर दांव पे लगा के आज भारतीय जनता पार्टी में पद छोड़ के सम्मिलित हो गए और तब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी। मैं इस त्याग को प्रणाम करता हूं, अभिनंदन करता हूं इस त्याग को। अब हम कोरोना में नहीं निकल पाए तो रोज रोज आरोप लगाओ और खुश हो गए जब महाराज को कोरोना हुआ, बोले मजा आ गया। यह हालत थी इनकी। तो अब kamal nath के पास कोई जाए तो मुझे कहते थे विधायक साथी पैसे नहीं है, गोविंद भैया ही कह रहे थे जब सरकार थी, मुख्यमंत्री थे, पैसे ही नहीं है, पैसे ही नहीं है, पैसे ही नहीं है। अब मैं मुख्यमंत्री बना, कोरोना काल है, टैक्स का पैसा आ नहीं रहा, लेकिन ये तुलसी भाई गोविंद भाई बैठे हैं। आते ही मैंने सबसे पहले चार सौ अस्सी करोड़ रुपया बच्चों के खाते में स्कॉलरशिप के डाले, kamal nath दादा खा गए थे।
500 करोड़ से ज्यादा मैंने पेंशनधारियों के खाते में डाले, दादा ने दी नहीं थी। रसोइयों के खाते में डाले, जो निर्माण श्रमिक थे उनके खाते में दो दो हजार रुपया डाले, बाहर जो मजदूर फंसे थे उनके खाते में एक एक हजार रुपया डाले, बच्चों के खाते में मध्यान्ह भोजन की राशि डाली, मध्यान्ह भोजन अलग से पहुंचाया। और मेरे किसान भाइयों, ये दिग्गी और kamal nath तो प्रीमियम का ही पैसा खा गए थे, बीमा दिया ही नहीं था। आते ही मैंने 2200 करोड़ रुपए का प्रीमियम जमा किया और प्रीमियम जमा करके 2990 करोड़ रुपया किसान के खाते में डाल दिए। <coughs> अगर मैं पूरी बताऊं आपको तो लगभग अड़तीस हजार करोड़ रुपया अलग-अलग योजनाओं में गरीब आम इंसान, किसान, छात्र, नौजवानों के खाते में डाला जा चुका है। कहां से पैसा आ गया? हम तब आए तब हम जब आए तब कोरोना छा गया था। कोरोना की एक मीटिंग नहीं ली kamal nath आपने, सिंगल मीटिंग कोरोना की नहीं ली। indore में फैल गया कोरोना, लोग मर रहे थे। हमने पूछा kamal nath क्या कर रहे थे? बोले वो आईफा की मीटिंग ले रहे थे। आईफा, आईफा जानते हो क्या है? हीरो हीरोइन बंबई वाले, उनका कार्यक्रम होने वाला था। <coughs> उसके पास किसे मिलेंगे ये तय हो रहा था। प्रदेश को लूट डाला था। और मैं सच कह रहा हूं, अगर समय पे कोरोना पे इलाज नहीं करते तो madhya pradesh पूरी तरह से तबाह बर्बाद हो जाता। एक बैठक नहीं की। <clears throat> कोरोना काल में गेहूं खरीदना था हमें, बोरा बोरी का इंतजाम नहीं था, प्रारंभिक व्यवस्थाएं नहीं थी। <clears throat> लेकिन आज ईमानदारी से सीने पे हाथ रख के, दिल पे हाथ रख के बताना, अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं होती तो इतना गेहूं खरीद पाते क्या kamal nath? एक एक दाना खरीद के रख दिया। और कितना? एक करोड़ उनतीस लाख मीट्रिक टन। पंजाब वगैरह सब पीछे रह गए, madhya pradesh नंबर एक हो गया। <coughs> चना खरीदे, गेहूं खरीदा, मसूर खरीदी, जीरो परसेंट ब्याज पे कर्जा फिर शुरू किया। मजदूर आए बाहर के, छब्बीस लाख मजदूरों तक, छब्बीस लाख मजदूर रोज मनरेगा में काम कर रहे थे। और मेरे बहनों और भाइयों, कोई भूखा ना रह जाए, ये राशन कार्ड नहीं है तो अभी राशन देंगे। मैंने कह दिया, ये गोविंद बैठे हैं फूड मिनिस्टर, राशन की कमी नहीं आनी चाहिए, बांटो खूब, राम की चिड़ैया, राम कोई खेत, खाओ री चिड़ैया भर भर पेट, चिंता मत करो।
कितनी बातें बताऊं, ये करते क्या? और आज मैं फिर कह रहा हूं, ये बात सही है, धन का अभाव है क्योंकि टैक्स आया नहीं है, लेकिन पैसे की कमी का रोना नहीं रोएंगे। मोदी जी के आशीर्वाद से, अमित भाई के आशीर्वाद से, पार्टी के अध्यक्ष जी हमारे दिन और रात काम में लगे रहते हैं उनके साथ, और अब तो साथ है महाराज jyotiraditya scindia जी का, हम मिलके madhya pradesh को हिंदुस्तान के नंबर वन राज्य बना के दिखाएंगे, विकास की दृष्टि से, जनता के कल्याण की दृष्टि से। और इसलिए आज जो आपने फैसला किया है <coughs> उस फैसले का मैं हृदय से स्वागत करता हूं। <coughs> आपने बिल्कुल सही फैसला किया है। इस समय भारतीय जनता पार्टी देश की आवश्यकता है। मोदी जी के नेतृत्व में चलेंगे, यहां हम सब नेतृत्व बैठा है हमारा, उनके साथ मिलकर चलेंगे। और किसी बात की चिंता फिंता मत करना, ये जो ऊट पटांग करने वाले हैं सबसे निपट लेंगे, चिंता की बात नहीं है। हम जनता के लिए काम करने वाले लोग हैं। और इसलिए आप सबका एक बार फिर मैं भारतीय जनता पार्टी में स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। बहुत चीजें की है, बहुत और करेंगे, और एक शानदार madhya pradesh, समृद्ध और विकसित madhya pradesh बना के देंगे। मोदी जी के नेतृत्व में देश आगे बढ़ेगा और अपना madhya pradesh अब तो महाराज का संग है, हम साथ मिलके आगे बढ़ाएंगे। और इसलिए आज निन्यानवे दिन मुझे हो गए, कल सौवां दिन होने वाला है। सौ दिन पूरे हो गए। सौ दिन में संकट के समय में ये काम हुए कि congress परेशान है, अब क्या करेंगे, तो झूठे आरोप लगाओ, रोना रो, ये रोने वाले रोते ही रहेंगे, लेकिन हम madhya pradesh की जनता को नई राह दिखाएंगे, नई ऊंचाइयों पर ले जाएंगे। और इसलिए आप सबका एक बार फिर मैं भारतीय जनता पार्टी में दिल से, हृदय से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आइए भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से प्रदेश को भी आगे बढ़ाएं और अपने देश को भी आगे बढ़ाएं। मेरे साथ आज पूरे प्रदेश से आप जो आए, संकल्प लीजिए कि वैभवशाली गौरवशाली भारत के लिए, समृद्ध madhya pradesh के लिए। और ये चौबीस की चौबीस सीटें जो हमारे साथियों ने छोड़ी हैं, इसलिए कि ये congress की सरकार चली जाए और प्रदेश बच जाए। यहाँ एक एक कार्यकर्ता पूरी ताकत से ऐसे लड़ेगा जैसे हर एक तुलसी सिलावट हो और हर एक गोविंद सिंह राजपूत और हरदीप डंगो, ये चौबीसों को चौबीसों जिता के लाएंगे। इसके लिए हम संकल्प लेंगे। बोलिए सब तैयार है संकल्प के लिए? तो संकल्प लेने के लिए दोनों हाथ ऊपर उठा के, दोनों मुट्ठी बांध के, भारत माता की जय बोल के भाजपा को जिताने का और प्रदेश को आगे बढ़ाने का संकल्प लें। बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद, प्रणाम।